दोस्तु क्या आपका भी Instagram नहीं चल रहा है यानि कि आप Instagram को open करते हैं और open करने के बाद यहां पर आप reference करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरीके से problem आ जाता है यहां पर आपको कुछ भी so नहीं हो रहा है जैसा कि आप यहां पर देख पा रहा हुँगे यहां पर हमारे सा आपने वही आ रहा है problem could not repressive feed जैसा कि आप देख पा रहोंगे तो इसे problem को आप कैसे solve करेंगे इसे वीडियो के अंदर हम आपको details में बताने वाले हैं तो सबसे पहले आप यहां से बैक आजाएए अपने recent बार से अपने Instagram को हटा दीजिए हटाने के बाद सबसे पहले क्या कर कर लेंगे latest version होता है वीटा वर्जन तो वीटा वर्जन का latest link जो है वो मैंने description में दे दिया है तो अपने Instagram को बीटा वर्जन में update कर ले अपडेट करने के बाद फिर आपको क्या करना है कि यहां से आप पर अपने जाएंगे setting में setting में जाने के बाद इस तरीके से आपका setting open हो जाएगा यहां पर आपको देखने को मिलेगा एक apps के नाम से setting आपको इस पर क्लिक करना है यहां पर आपको लिखना है Instagram तो हम यह आप लिक देते हैं इंस्टा और जैसे आप लिखेंगे आपके समने आ जाएगा Instagram आपको इस पर क्लिक करना है जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके समने इस तरीके से पे जाएगा यहां पर आपको थोड़ा सा नीचे आना है मिल लेगा storage आपको उस पर click करना है यहाँ पर मिल लेगा clear chase आपको clear chase पर click करना है उसके बाद यहाँ से बैका जाएए जैसे आप यहाँ से बैका जाएंगे बैकाने के बाद आपको क्या करना है कि अपने mobile phone में जो आपका internet है उसे आपको एक बार refresh करना होगा यानि कि आप फ्लाइड मोड चालू करेंगे चालू करने के बाद फिर आप अपने फ्लाइड मोड को बंद कर देंगे फिर आपका internet रेफ्रेस हो जाएगा उसके बाद यहां से आपको करना क्या अपने मुबाइल फोन को एक बार सुच आप करना होगा यानि कि अपने मुबाइल फोन का पावर आप करना है आप करने के बाद फिर अपने फोन को आप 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 कर लेंगे आप करने के बाद रिसेंट बार से आपको सारा का सारा application हटा देना है हटाने के बाद अब यहाँ पर क्या करना है कि आपको जाना होगा अपने Instagram में तो यह हमारा Instagram है इसे हम Open करेंगे जैसे इसे Open करते हैं ऐसा कि आप देख सकते हैं अभी भी यह Problem Solve नहीं हुआ है जैसा कि अभी आपको So हो रहा होगा कि अभी भी हमारा यह Problem Solve क्लिक करना है उसके बाद 3.0 पर क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिलेगा सेटिंग पर क्लिक करना है यहाँ पर एक सेटिंग मिलेगा Help आपको Help पर क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पर मिलेगा Repet a Problem तो आपको Report a Problem पर क्लिक करना है second option पर click कर देंगे तो यहाँ पर आपके समय इस तरीके से page आएगा यहाँ पर आपको अपना एक screenshot ले लेना है इसे आपको cut करना है अपने gallery से आपना वह screenshot ले लेना है जो आपने अभी अभी लिया हुआ है तो जैसे मैंने इसे लिया थाओ फिर है और यहाँ यहासे cut कर देंगे उसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा next आपको next पर click करना है यहाँ पर आप जो भी लिखना चाहते हैं लिख सकते हैं जैसे हम लिख देते हैं इन्स्टाग्राम home screen home screen feed option not working तो हम यहाँ पर लिख देते हैं feed option not working तो मैंने यहाँ पर लिख दिया उसके बाद यहाँ से आप नेस्ट कर देंगे नेस्ट करने के बाद यहाँ पर आपको send report पर click कर देना है जैसे आप इस पर click करेंगे आपका report send हो जाएगा अब आपका क्या करेगा कि आपकी whatsapp यानि कि जो instagram की team है आपके report को देखेगी और 48 या 24 गंटे के बाद सारी problem solve हो जाएगी अगर by chance आपका ये problem solve नहीं होता है तो आपको क्या करेंगे कि आपको अपने phone में instagram light का योज करना होगा एक या दो दिन के लिए तो यहां से आपे download कर लेंगे instagram light और उसे आप योज करेंगे एक या दो दिन और उसके बाद आपको फिर से अपना instagram चालू कर लेना है और आपका instagram चालू हो जाएगा नहीं तो आपको एक बार अपने instagram को delete कर देना है डिलेट करने के बाद फिर आपको install करना है और फिर आपके समने ये कभी भी problem नहीं आएगी और latest version में हमेशा update करके रखना चाहिए latest version का link आपको video के description में मिल जाएगा तो मिलते हैं next video में इस video के लिए इतना